नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel MARKET MOVER पे। देखिए, बाज़ार में जिस हिसाब से गिरावट आई है, उस गिरावट को अगर देखें तो शायद आपको डर लगेगा कि स्टॉक मार्केट पे पैसे लगाने ही नहीं चाहिए, क्योंकि इतनी भारी गिरावट थी कल की कि किसी को भी डर लगेगा। और इस गिरावट का अंदेशा बहुत सारे लोगों को पहले से हो चुका था, वो अपना प्रॉफिट बुक करके बैठे हुए थे, एक डिप का इंतज़ार कर रहे थे और वो डिप कल मिली और नीचे के लेवल्स पे बाइंग करने का एक अच्छा अपॉर्चुनिटी मिला। इसीलिए मार्केट में कभी-कभी कैश में भी बैठना चाहिए, लेकिन इस गिरावट के दौर में भी क्वालिटी वाले स्टॉक्स को अगर आप बाई करते हैं तो आपको कभी भी टेंशन नहीं होगी। और इसी चीज़ के लिए मैं आज इस वीडियो पे तीन ऐसे स्टॉक, खासम खास स्टॉक, इवन चार स्टॉक बताने की कोशिश करूंगा जिस पे हर गिरावट पे बाइंग करनी चाहिए। सबसे पहला स्टॉक आपके स्क्रीन पे है। मैं इसका छः महीने का चार्ट स्ट्रक्चर आपके पास इवन एयरटेल डेट का चार्ट स्ट्रक्चर प्रेजेंट करूंगा। ये देखिए, स्टॉक में करेक्शन था और ये करेक्शन इस स्टॉक को 1800 के लेवल तक लाया था। बट देखिए, मार्केट जैसे रिकवर किया, ये स्टॉक अपने लाइफ टाइम हाई पे फिर से पहुंचा। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ none other than Bajaj Finance Limited के बारे में। बजाज फाइनेंस में कल पाँच परसेंट की गिरावट थी, इवन होना भी चाहिए। मार्केट जब तीन परसेंट, साढ़े तीन परसेंट करेक्ट हो सकता तो फिर स्टॉक की क्या बात है, स्टॉक भी होगा। स्टॉक एकदम अपने फिफ्टी टू वीक हाई के आ, पास में है, जो कि फोर्टी नाइन हंड्रेड समथिंग का है। और मार्केट के हिसाब से आज आ, फिर से आपको एक तेज़ी देखने को मिल सकती है। बट इस तेज़ी पे अगर गैप अप ओपन हो तो थोड़ा सा वेट एंड वॉच करें। और जो लोग लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक को ख़रीद रहे हैं वो भी बहुत ही कम अमाउंट में ख़रीदारी कीजिएगा। डिप मिले, छोटा सा एक आध स्टॉक उठा लिया और आप छोड़ दीजिए इसे, क्योंकि ये सभी स्टॉक्स क्वालिटी वाले स्टॉक्स हैं और हर गिरावट में आपको अपॉर्चुनिटी ढूंढनी चाहिए स्टॉक मार्केट में। कोविड नाइन्टीन पे जो गिरावट आई थी वो गिरावट शायद आपको अभी रिसेंटली ना देखने को मिले। मार्केट थर्टीन थाउजेंड प्लस से सेवन एट थाउजेंड तक आज गई थी, बट इसके बाद भी मार्केट ने अपने आप को क्या किया, रिकवर किया। जी हाँ, रिकवर किया इस बुरे दौर पे भी। तो स्टॉक मार्केट में गिरावट आएगी तो फिर तेज़ी भी आएगी। तो इस जगह पे सेफ प्ले करने के लिए ये पहला स्टॉक बजाज फाइनेंस का ज़रूर गिरावट पे ख़रीदिए, आपको कभी भी लॉस नहीं देगा। ये सभी कंपनीज़ लार्ज कैप कंपनीज़ हैं, ब्लू चिप कंपनीज़ हैं। और देखिए स्टॉक में क्या खूबसूरत हाई बनाया, लगभग 5300 का। जी हाँ, 5300 से 300 पॉइंट की कल इस पे करेक्शन हुई है। इस स्टॉक को ज़रूर आप ध्यान पे रखिए।
दूसरा स्टॉक है लीडिंग बैंक प्राइवेट सेक्टर का एचडीएफसी, इसमें भी साढ़े तीन परसेंट की गिरावट थी, सेम कंडीशन। इसका भी अगर चार्ट स्ट्रक्चर देखिएगा तो ये देखिए कोविड नाइन्टीन का दौर 700 पे था। इवन इसने जो हाई बनाया अभी रिसेंटली वो 1400 प्लस की थी, फोर्टीन हंड्रेड फोर्टी का इसने हाई बनाया। कल इसमें तीन परसेंट की गिरावट आपको देखने को मिली, बट ये तीन परसेंट की गिरावट में भी म्यूचुअल फंड्स ने कल ज़बरदस्त बाइंग की है इन सभी लार्ज कैप स्टॉक्स पे। तो ये H D F C bank limited आपके लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो पे होना चाहिए, क्योंकि ये सभी स्टॉक्स कभी आपको निराश नहीं करेंगे। ये एक ऐसा स्टॉक है जो आपको हमेशा प्रॉफिट दे के जाएगा। अब इस तरह के स्टॉक्स को ज़रूर गिरावट में एक छोटा-छोटा क्वांटिटीज़ पे उठा के रखिए और लंबे समय के लिए कैरी करने वाला स्टॉक है। तो दूसरा स्टॉक था H D F C bank का। देखिए तीसरा स्टॉक है none other than Reliance industry limited. कल रिलायंस इंडस्ट्री में एक तेज़ी आपको देखने को मिली थी और ये तेज़ी आपको दो सौ, टू थाउजेंड फिफ्टीन तक लेके गई, बट अचानक मार्केट में डिप आई और इस डिप में देखिए मार्केट ने इस स्टॉक को 1900 के लेवल से भी नीचे लेके गया, बट क्लोजिंग करते करते इस स्टॉक ने अच्छी रिकवरी की और इसकी जो क्लोजिंग प्राइस थी इसके लो से अगर देखा जाए तो ऑलमोस्ट आप मान सकते हैं कि 40 पॉइंट्स का इन्होंने रिकवर किया। तो इस स्टॉक को भी आप अपने लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो पे जगह दें। अभी कुछ वजह है जिसके वजह से स्टॉक नहीं चल रही। सबसे बड़ी वजह फ्यूचर ग्रुप की डील, और इस डील के रिगार्डिंग एक आर्टिकल्स अच्छा आया है। फ्यूचर ग्रुप की डील में कुछ पॉजिटिव चीज़ें निकल के आई हैं जो कि रिलायंस इंडस्ट्री के फेवर को फेवर पे जाती है, सपोर्ट करती है। उसके बारे में मैं वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। अभी थोड़ा सा टाइम टेकन लेके पूरी डिटेल्स में उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। बट रिलायंस इंडस्ट्री को ज़रूर देखिए। रिलायंस इंडस्ट्री एक बेहतरीन लार्ज कैप कंपनी है और लोगों को पैसे बना के ही दिया है, ऐसी बात नहीं है कि पैसे नहीं बना के दिया। तो रिलायंस इंडस्ट्री आपके पोर्टफोलियो पे होना चाहिए आने वाले कुछ सालों के लिए। देखिए नेक्स्ट स्टॉक है लार्सन एंड टुब्रो लिमिटेड। मैंने इसे इसलिए शामिल किया क्योंकि ये 2020 के बाद में एक अच्छा खासा अच्छा खासा आपको ऊपर जाता दिखेगा। इसकी वजह है इनका ऑर्डर बुक बहुत ज़बरदस्त फुल होने वाला, ऑर्डर बुक बहुत ज़बरदस्त होने वाला है। जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर के रिगार्डिंग, चाहे वो ब्रिज हो, हॉस्पिटल्स हो और, और भी जो कंस्ट्रक्शन रियल एस्टेट का होता है, उन सभी सेक्टर पे इनको कॉन्ट्रैक्ट्स मिल रहे हैं। अभी रेल का जो प्रोजेक्ट्स है, मेट्रो रेल, बुलेट ट्रेन्स की, उस पे भी इन्होंने सबसे कम बिड्स वाला, सबसे कम पैसे वाला बिड्स इसने दिया है और मैक्सिमम चांसेस है कि इनको ये कॉन्ट्रैक्ट्स मिले और आने वाले बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर्स और भी खड़े होंगे। तो ये एक लार्ज कैप कंपनी है, बहुत बेहतरीन कंपनी काम भी करती है। तो डेफिनेटली इनका ऑर्डर बुक और फुल होता जाएगा और हो सकता है ये स्टॉक आपको और भी ऊपर जाता दिखे। तो ज़रूर देखिए इस स्टॉक को। देखिए ज़ीरो से हीरो वाला स्टॉक है, मैक्सिमम टाइम इसमें गिरावट आई है, बट एक ट्रेंड को ये हमेशा फॉलो करता है। और ये ट्रेंड देखिए इस तरह की है, ट्रेंड लाइन को जब जब इस पर गिरावट आती है तो ये ट्रेंड लाइन के एकदम नज़दीक में है, इसको पार करते ही स्टॉक में और भी आपको तेज़ी देखने को मिलेगी। तो ये है एक लार्ज कैप स्टॉक में, ये स्टॉक भी आप ज़रूर ऐड कीजिए। एक एक लार्ज कैप स्टॉक के सेगमेंट से थोड़ा सा दूर जाके ये L N T technology services को मैं बता रहा हूँ, क्योंकि जब लार्सन एंड टुब्रो चलेगा तो फिर ये शेयर नहीं रुकेगा। ये एक इंजीनियरिंग सेगमेंट की कैपिटल गुड्स की कंपनी है जो इंजीनियरिंग कंपनीज़ को सर्विस प्रोवाइड करवाती है और काफ़ी एडवांस टेक्नोलॉजी है इनके पास। और इस शेयर पे आपने देखा होगा पिछले, अगर मैं पाँच दिनों का स्ट्रक्चर दिखाऊंगा तो एक अच्छी खासी रैली आपको देखने को मिली थी। अट्ठारह सौ रुपये से स्टॉक बाईस सौ तेईस सौ तक गया हुआ। तो ये स्टॉक भी मोमेंटम करेगा लार्सन एंड टुब्रो के साथ, क्योंकि आ, इनकी आ, जो पेरेंट कंपनी है लार्सन एंड टुब्रो, उनको तो सर्विस प्रोवाइड करवाती है। आ, इसके अलावे भी जितने भी कंस्ट्रक्शंस कंपनियां हैं, चाहे वो एनसीसी हो और भी जो छोटे-छोटे कंपनी हैं, उनको भी अपनी टेक्नोलॉजी का सर्विस प्रोवाइड करवाती है। तो एल एन टी टेक्नोलॉजी को भी ज़रूर अपने पोर्टफोलियो पे ऐड कीजिए, बहुत कम परसेंटेज दीजिए बट दीजिए ज़रूर। और एक शेयर मैं बताना चाहूँगा, एक और स्टॉक मैं बताऊंगा आईटी सेगमेंट से, Larsen and Toubro Infotech limited. देखिए इस स्टॉक ने कल आउट परफॉर्म किया, आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे। जिस हिसाब से मार्केट में गिरावट आई, मार्केट में गिरावट आई, डिप में इसको बाई किया गया। आप सोच के देखिए, इस डिप में अच्छे अच्छे स्टॉक्स को बाई नहीं किया गया। इसकी रिकवरी देखिए, इसकी रिकवरी देखिए, ऑलमोस्ट अपने डे के आसपास में इसने क्लोजिंग किया। तो लार्सन एंड टुब्रो इन्फोटेक को बिल्कुल ना भूलिएगा, हर गिरावट में इस स्टॉक को बाई कीजिएगा। ये जितने भी स्टॉक्स मैंने बताए ये सारे स्टॉक्स क्वालिटी वाले स्टॉक्स हैं और इन सभी स्टॉक्स पे निवेशित रहना चाहिए लंबे समय के पोर्टफोलियो पे। काफ़ी बेहतरीन कंपनी और जाना माना नाम मैंने आपको बताया, कोई ऐसा स्मॉल कैप या मिड कैप शेयर नहीं बताया जिससे आप नहीं जानते होंगे। तो ये सभी स्टॉक्स को देखिए, ज़रूर वॉच कीजिए, स्टडी कीजिए, एनालिसिस कीजिए, उसके बाद इस स्टॉक पे बनिए। ये मेरा डिस्क्लेमर है कि किसी भी स्टॉक पे बनने से पहले अपनी खुद की स्टडी एनालिसिस ज़रूर कीजिएगा। हमारा काम अब तक अपडेट पहुंचाना, अपडेट पहुंचाता रहूँगा। ये एक बेहतरीन कंपनी है, आने वाले टाइम में इन सभी कंपनीज़ में फिर से आपको फर्दर रैली देखने को मिलेगी, तो ज़रूर देखिए इन सभी स्टॉक्स को। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.